नमस्कार दोस्तों, आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है मेरे अपने यूट्यूब channel में। हर हर महादेव दोस्तों। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि मंगलवार का दिन जो होता है, बजरंग बली का दिन होता है तो उस दिन कुछ ऐसे काम हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, मेरे channel का मोटिव उद्देश्य यही है कि आप लोगों को धर्म की चीज़ें से रूबरू कराएँ। कुछ ऐसी चीज़ें जिससे हम आपको रोक सकें जो आपसे जाने अनजाने गलतियाँ हो रही हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं कुछ ऐसे ही बातें, रोचक बातें और जो पुराणों में लिखी हैं वो सारी बातें। तो अगर आपने मेरे channel पे अभी अभी जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, मंगलवार हनुमान जी को समर्पित है तो मंगलवार के दिन लाल रंग के कपड़े पहनने चाहिए और लाल चीज़ों का ही दान करना चाहिए। दोस्तों, इस दिन कुछ ऐसा काम है जो हमें नहीं करना चाहिए जिससे हम आप अमंगल होगा आपका, तो ऐसे काम हमें नहीं करने चाहिए। और जाने अनजाने हम लोग गलतियाँ कर लेते हैं, तो ऐसे कुछ पुराणों में लिखी हुई बातें हैं, जो अनुभव है ऋषि मुनियों का, तो वो हम आपसे शेयर कर रहे हैं, जो लिखी हुई चीज़ें हैं वो चीज़ें। तो जिनकी कुंडली में मंगल दोष है या मंगल कमज़ोर है तो उनको मंगलवार के दिन हनुमान जी को पूजा विशेष रूप से करनी चाहिए। ऐसा करने से सारे कुंडली के दोष जो कष्ट हैं, मंगल कमज़ोर है, वो सारे दूर होते हैं और हनुमान जी की कृपा प्राप्त होती है, संकट दूर होते हैं। और जाने अनजाने जो भी गलतियां होती हैं उनका सीधा असर हमारे जीवन पर पड़ता है। तो ज्योतिष शास्त्र का ऐसा मानना है कि कुछ ऐसे काम होते हैं जिसे मंगलवार के दिन बिल्कुल ही नहीं करनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं वो कौन-कौन से और काम हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए। तो पहले काम है कि मंगलवार के दिन आप मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल बंद कर दें, उस दिन सेवन करना नहीं चाहिए। बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है दोस्तों, इससे करने से परिवार में बहुत ज़्यादा गृह क्लेश, लड़ाई झगड़े बढ़ जाते हैं, नेगेटिविटी का प्रवेश हो जाता है आपके घर परिवार में और धीरे धीरे यही आपके जीवन में इतनी नकारात्मकता भर जाती है दोस्तों कि स्वर्ग जो घर लग रहा था वो नर्क जैसा बनने लगता है। तो दोस्तों, इन सब चीज़ों को हमें दूर करना चाहिए। दूसरी चीज़ें हैं कि मंगलवार के दिन बाल नाखून नहीं कटवाने चाहिए, इससे भी हमें बहुत ही ज़्यादा हानि होता है। सेविंग भी नहीं करवाना चाहिए, मान सम्मान की इससे कमी आती है, धन हानि होती है। और मंगलवार के दिन हमें काले कपड़े भी नहीं पहनने चाहिए। ऐसा शास्त्रों में माना जाता है कि काला कपड़ा पहनने से शनि का प्रभाव आ जाता है, तो घर में जो भी कमाते हैं वो बरकत रुक जाती है। तो, तो ये सब चीज़ें आपको अपनानी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। कपड़े नहीं पहनने हैं, बाल नहीं कटवाने, नाखून नहीं कटवाने, सेविंग नहीं करानी, इन सब चीज़ों को ध्यान देना चाहिए। अगली जो चीज़ है दोस्तों वो है कि धारदार चीज़ें ना खरीदें मंगलवार के दिन। चाकू, सुई, कैंची, मशीन, तराजू, ये सब चीज़ों को बचना चाहिए खरीदने से, लोहे की चीज़ें खरीदने से बचनी चाहिए। और ऐसी कोई मजबूरी होती है, कुछ दिन हमें लेना ही है, किसी चीज़ को देना है, ज़रूरी है, तो अब भगवान का स्मरण करके, हनुमान जी का नाम लेकर, उनको प्रणाम करके इस चीज़ को ले सकते हैं। अपने लिए कुछ ना खरीदें।
ये ध्यान विशेष देना है। और अगली चीज़ें और भी है कि मंगलवार के दिन किसी भी काम को शुरुआत नहीं करनी चाहिए। यानी कि जैसे अगर आप बिजनेस करते हैं, कारोबार से जुड़े हैं, इन्वेस्ट करते हैं, पैसा उस दिन पूंजी लगाते हैं, तो इस दिन से शुरुआत नहीं करना चाहिए, इस दिन नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि ऐसा माना गया है कि जो पैसा हम पूंजी निवेश करते हैं, मंगलवार को देते हैं, वो वापस नहीं आता। हाँ, ये अलग बात है कि जिसकी कुंडली में मंगल बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है तो इन्वेस्ट करते हैं तो उनको कुछ फ़ायदा हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर नब्बे प्रतिशत ऐसा देखा गया है कि नुकसान ही होता है। दोस्तों, माना जाता है कि जो फाइनेंस का काम करते हैं, जिनका पैसों का लेन देन है, वो उनका कारोबार है, तो वो तो नहीं रुकेंगे, लेकिन कोशिश करना चाहिए कि उस दिन कम से कम करें, क्योंकि ऐसा माना गया है, शास्त्रों में लिखा है, ऐसा वर्णन है कि जो पैसा ले जाता है वो तो कर्ज में डूबता ही है, जो देता है उसे भी दिक्कत होती है, क्योंकि वो पैसा उस लायक नहीं होता लेने वाला कि उसका पैसा लौटाए, बहुत ही मशक्क़त के बाद पैसा दे पाता है। तो इन सब चीज़ों से बचना चाहिए। तो जो कर्ज में जो ले जाता है वो तो कर्ज में डूबता ऐसा है कि ब्याज भरता भरता उसकी ज़िंदगी बीत जाती है, लेकिन कर्ज से मुक्ति नहीं मिलती है। और जिसने दिया है वैसा तो मंगलवार के दिन पैसा किसी को भी नहीं दिया देना चाहिए, इसीलिए कहा जाता है कि डूबने का चांस ज़्यादा रहता है। तो पैसा लौटाता नहीं है और लौटाने के जो होता है, समय होता है उसका, वो दिन पर दिन बीतते जाता है और हमें मुश्किल में फंस जाते हैं। तो इसीलिए दोनों को ये काम नहीं करना चाहिए, लेना भी नहीं चाहिए और देना भी नहीं चाहिए, तो बचना चाहिए इन सब चीज़ों से। तो छोटी छोटी बातें आप अपनाएं जीवन में। अगर मंगलवार का व्रत करते हैं उनको तो खास करके इन सब चीज़ों पे ध्यान देना है, लेकिन जो नहीं करते हैं उन्हें भी इन सब चीज़ों को ध्यान अवश्य देना चाहिए। तो दोस्तों, अपने जीवन में इन सब छोटी छोटी बातों को अपनाएं और अपने जीवन को अच्छा बनाएं। तो दोस्तों, इन सब बातों को, इन सब छोटी छोटी बातों को हमें अवश्य ही ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ऐसी गलती हम खुद करते हैं जो ज़िंदगी में हमें गलती का एहसास कराता है। तो जो शास्त्रों में जो भी लिखी हैं वो लाखों लोगों का अनुभव है, उसमें उस ग्रंथों में लिखी है, ऋषि मुनियों ने लिखा हुआ है, तो इसे हमें अपने जीवन में ज़रूर अपनाना चाहिए। तो दोस्तों, इन सब बातों को आप अपनाएं और जो हमारे चैनल से जुड़े हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, उनकी सारी मनोकामना पूरी हो, मंगल ही मंगल हो, आपको सारी इच्छा पूर्ण हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ऑल पे प्रेस करना भी ना भूलें, जरूर प्रेस करें और कमेंट करके हमें बताएं ऐसी और कौन सी वीडियो आपको पसंद है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। टेक केयर दोस्तों, अपने फैमिली फ्रेंड को ख्याल रखें। जय माता।